किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अप्रैल महीने में लहसुन का भाव क्या रहेगा, लहसुन के भाव में कितनी तेज़ी देखने को मिलेगी, लहसुन में तूफानी तेज़ी आएगी या फिर लहसुन को पिछले साल के जैसे फेंकना पड़ेगा। तो हम सब कुछ इस फैक्ट के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। अगर आपने ऊटी लहसुन हो, चाहे देसी लहसुन हो, चाहे अन्य लहसुन की वैरायटियाँ हो, अगर आपने लगाई हैं तो यह वीडियो आपके लिए कारगर साबित होने वाला है। तो दोस्तों आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान साथियों के साथ शेयर भी ज़रूर करें। अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और नए चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पर क्लिक करके जुड़ सकते हैं। दोस्तों हम अपने लहसुन के भविष्य को बताने बताने के पहले अभी हम लहसुन के वर्तमान के भाव की बात करें तो अभी वर्तमान में ऊटी लहसुन का भाव एक हज़ार रुपये से लेकर ऊपर में पाँच हज़ार रुपये तक बिक रहा है। अगर उसके साथ ही देसी लहसुन की बात करें तो देसी लहसुन में नीचे आठ सौ रुपये से लेकर ऊपर तक पैंतीस सौ से चार हज़ार रुपये तक मंडियों में बिक रहा है। दोस्तों लहसुन का भाव लहसुन की बुआई, लहसुन के उत्पादन और लहसुन के आयात निर्यात के ऊपर निर्भर करता है। अगर लहसुन की बुआई कम होती है तो लहसुन का उत्पादन भी कम होता है, तो आपको ज़ोरदार तेज़ी देखने को मिलती है। उत्पादन में गिरावट होती है तो भी आपको तेज़ी देखने को मिलती है। अगर सरकार माल को निर्यात कर देती है तो भी आपको लहसुन के भाव में तेज़ी देखने को मिलती है। अगर ऑल ओवर बात किया जाए तो इस साल लहसुन की बुआई बहुत ही अधिक क्षेत्रों में हुई है। तो बहुत ही अधिक क्षेत्रों में हो जाने के कारण आपको लहसुन का पैदावार और बुआई भी ज़्यादा देखने को मिलेगी। अब दूसरे नंबर पर बात करें उत्पादन। दोस्तों इस साल लहसुन का उत्पादन बहुत ही अधिक हुआ। लहसुन की फसल में थ्रिप्स और पीलापन की समस्या देखने को मिली थी, लेकिन पिछले साल से इस साल लहसुन की बुआई अधिक हो जाने के कारण लहसुन का उत्पादन भी ज़्यादा होगा। ऑल ओवर देखा जाए तो इस साल पिछले साल से बजाय सवा लाख बुआई का आंकड़ा ज़्यादा बताया जा रहा है, तो इस साल बुआई भी ज़्यादा होगी। आगे हम बात करें उत्पादन और आयात निर्यात के बारे में बात करें तो अगर सरकार चाहती है कि लहसुन का निर्यात किया जाए तो आपको लहसुन में ज़रूर ही तेज़ी देखने को मिलेगी। अगर किसी कारणवश सरकार ने बाहर से लहसुन को आयात करवा लिया तो भी आपको लहसुन में गिरावट देखने को मिल सकती है। ये तो लहसुन की आयात निर्यात नीति के ऊपर निर्भर करता है कि आने वाले समय में सरकार किसानों के हित में क्या निर्णय लेती है। इसके बाद में बात कर लेते हैं अप्रैल माह में लहसुन का भाव क्या रहेगा। जैसा कि दोस्तों देखा जाए तो मार्च महीने में सभी किसान भाई लोगों के लहसुन का हार्वेस्टिंग काम शुरू होकर समाप्त हो जाता है और अप्रैल महीने में सभी हार्वेस्टिंग हुए हुए माल को किसान भाई लोग बेचते हैं या फिर स्टोर करते हैं। तो देखा जाए तो अभी नए लहसुन की आवकें यानी ऊटी लहसुन की आवकें ज़्यादा देखने को मिलेगी, जबकि अप्रैल महीने में जो ऊटी लहसुन होता है उसकी आवकें कम देखने को मिलेगी, क्योंकि ऊटी लहसुन जनवरी के एंड से आना प्रारंभ हो जाता है, जो कि मार्च एंड तक ख़त्म हो जाता है और अप्रैल में बहुत ही कम आवकें देखने को मिलेगी। तो आपको अप्रैल महीने में ऊटी लहसुन में एक हज़ार से तीन हज़ार रुपये की तेज़ी देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर वहीं देसी लहसुन की बात करें तो देसी लहसुन में आपको खास ज़्यादा तेज़ी देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि इस समय पर अप्रैल माह में किसानों के पास देसी लहसुन ज़्यादा होता है, तो इस समय पर कुछ गिरावट भी देखने को मिल सकती है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय जवान, जय।